नमस्कार, इस वीडियो हम डिटेल के साथ कवर करेंगे kmp yuva kabaddi series का पांचवा मैच जो खेला जाएगा रत्नागिरी और धुले डिस्ट्रिक्ट के बीच में, और डिटेल के साथ बात करेंगे भाई रिसेंट फॉर्म, प्लेयर पोजीशन और स्टार्टिंग सेवन के साथ बनाएंगे आपके लिए दोस्तों एक शानदार विनिंग टीम। ये मैच इंडिया के लोकेशन के हिसाब से छह मार्च को दस बजकर पंद्रह एम पर खेला जाएगा। पूल ए का मैच होगा और उससे पहले मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा भाई टेलीग्राम के ऊपर, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐसे मैचेस में लाइनअप में बहुत ज्यादा चेंजेस कर दिए जाते हैं, तो टेलीग्राम पर मिलेगा आपको फाइनल रिपोर्ट, फाइनल अपडेट। अब तक दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड कोई स्टैट्स नहीं है। और वहीं अगर रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट का बात करें तो जे टीम के पास भाई जो पहला मैच है जे लॉस हो चुका है, ठीक है, एक मैच अपना पहला ही श्रृंखला में जे टीम लॉस कर चुकी है। पांचवें पायदान की टीम है जिसके पास रेड का स्ट्राइक रेट जा रहा है इकतालीस प्रतिशत का, डिफेंस में जे कर रही है भाई इकतालीस प्रतिशत का टैकल स्ट्राइक रेट, ठीक है, तो लगभग एक एवरेज और एक कमजोर टीम आपको देखने को मिलेगी। पांचवें पायदान की टीम है रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट। और वहीं पहले पायदान की टीम है धुले डिस्ट्रिक्ट, जिसने इस श्रृंखला में एक मैच खेला है और पहला मैच वॉन करने के बाद बहुत ज्यादा हाई कॉन्फिडेंस के साथ खेलती नजर आएगी। इस टीम के पास है पचास प्रतिशत का अब तक का रेड का स्ट्राइक रेट और डिफेंस में देखें तो ये कर रही है भाई सतवंजा प्रतिशत सक्सेसफुल टैकल, जो कि सोलह प्रतिशत ज्यादा है रत्नागिरी के मुकाबला में। तो आज के मैच में जो ज्यादा विनिंग चांसेस हैं वो रहेंगे धुले डिस्ट्रिक्ट की टीम के। अगर आप ग्रैंड लीग के लिए भाई खेलने वाले हैं तो आपको जो ज्यादा विनिंग टीमें हैं वो धुले डिस्ट्रिक्ट के पक्ष में ही क्रिएट करनी है। एसएल हेड टू हेड के लिए चाहो तो आप डबल साइडेड खेल सकते हैं। तो दोस्तों यहां से है वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, पकड़े रखिएगा तीन चार मिनट के लिए। बात करते हैं भाई यहां से स्टार्टिंग सेवन धुले डिस्ट्रिक्ट का, इसमें आपको अक्षय पाटिल सेंटर में डिफेंस करते नजर आएंगे। इसका अगर लेफ्ट का साइड देखें तो भाई यहां से राज कॉर्नर लेफ्ट के कवर पर खेलेंगे, लेफ्ट हैंड पर मुकेश डिफेंस करेंगे और कॉर्नर होगा भाई यहां से बाहे बॉर्से के पास में, ठीक है। राइट का साइड देखें तो कवर पर आ रहे हैं सोबेट तबोली, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इनके बाद अनिल पाटिल खेलते आपको नजर आएंगे राइट इन के ऊपर, और जो राइट का कॉर्नर है यहां से भाई रोहित पाटिल खेलेंगे, ठीक है। ये होगा स्टार्टिंग सेवन। अगर कोई चेंजेस होगा उसका अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। दोस्तों इस टीम के पास रेडर भी काफी अच्छे हैं और डिफेंस में भी सतवंजा प्रतिशत का स्ट्राइक रेट है, मतलब जे टीम आपको दोनों पक्ष से ज्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आएगी। और इसकी जो बैकबोन है वो है अक्षय पाटिल, इसका अगर रेड का स्ट्राइक रेट देखें तो भाई यहां से तिहत्तर प्रतिशत आ रहा है और डिफेंस में टैकल कर रहे हैं पचास प्रतिशत का, मतलब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगे। इनके बाद इनका लेफ्ट कवर भाई जे राज कुंवर के आने के बाद और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है, अस्सी प्रतिशत का टैकल स्ट्राइक रेट आ रहा है। इन्हीं के टक्कर के हैं राइट कवर पर खेलने वाले शोएब तंबोली, जे कर रहे हैं अस्सी प्रतिशत का टैकल स्ट्राइक रेट और इनका पुशिंग ऑलरेडी भी काफी ज्यादा बढ़िया रहता है, ठीक है। ऊपर के तीन प्लेयर भाई जे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे, इनको आप ज्यादा ट्राई कीजिएगा। और अगर लेफ्ट का कॉर्नर देखें बाहे बॉल से लास्ट में टैकल नहीं प्राप्त हुआ था बट चांस बहुत ज्यादा क्रिएट करते हैं। तो आज के मैच में देखें तो ओपोनेंट टीम के पास उतने बेहतरीन आपको लेफ्ट के रीडर नजर नहीं आएंगे, ठीक है। तो बाहे बॉल से आपके लिए जाएंगे यहां से ट्राइबल पिक के लिए और राइट साइड से आपको रोहित पाटिल को ट्राई कर लेना है अगर आप ज्यादा डिफेंडर के साथ खेलने वाले हैं आज का मैच। और इनके बाद लेफ्ट साइड से रेड करते हैं भाई अनिल पाटिल, ठीक है। पहले मैच में उतना बढ़िया नहीं देखे थे, ज्यादा रेड भी करने का मौका नहीं मिला था। फिलहाल हल्के में मत लीजिएगा, आज आपके लिए ट्रम्प के लिए जा सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ग्रैंड लीग के लिए आप इसे कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। मुकेश थोड़े से रिस्की प्लेयर है भाई, ठीक है, उतना ज्यादा सक्सेसफुल रेड नहीं करते हैं। जे ट्राइबल प्लेयर है भाई, अगर आप कंफर्ट जोन से बाहर निकल कर खेलेंगे तो आप मुकेश को ट्राई कर सकते हैं। फिलहाल जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई उनमें शोहेब है, अक्षय हैं और राज कुंवर है, ये तीनों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी बातें क्लियर करेंगे टीम बनाते टाइम। फिलहाल रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट के लिए खेलते आज आपको नजर आएंगे भाई कश्यप खेलने वाले हैं, पालकर खेलेंगे लेफ्ट के कवर के ऊपर। इनके बाद नीलेश शिंदे खेलने वाले हैं लेफ्ट इन के ऊपर, और जो लेफ्ट का भाई कॉर्नर होगा जो होगा अभिषेक शिंदे के पास में, ठीक है। राइट साइड से देखें तो कॉर्नर पर सिफाड़ कवर खेलेंगे, बैद पाटिल राइट इन पर खेलेंगे और कवर होगा श्रेयस शिंदे के पास। और ये टीम एक एवरेज टीम आपको देखने को मिलेगी जिसके पास दोनों सेक्शन पर इकतालीस इकतालीस प्रतिशत का सक्सेस प्रतिशत आ रहा है भाई, ठीक है। तो इस टीम के पास जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनमें मैं बोलूंगा कश्यप इंपॉर्टेंट बनेंगे, ये टैकल काफी ज्यादा कर सकते हैं, हालांकि रेड में उतने ज्यादा सफल नहीं होते हैं बट फिर भी रेटर्स इनका आपको लगभग चार प्लस का देखने को मिल जाएगा, बट डिफेंस में काफी अच्छे हैं। इनके बाद गाइस इनका जो राइट का कॉर्नर है सिफाड़ कुंवर, ये काफी ज्यादा बढ़िया बनेंगे आपके लिए और पॉपुलर पिक में आपको नजर आएंगे यहाँ से अभिषेक। बैद पाटिल जो थोड़े से एवरेज प्लेयर है भाई, ठीक है, किसी में जो बहुत ज्यादा अच्छा खेल जाते हैं, किसी में खराब परफॉर्मेंस देते हैं। नीलेश पहले मैच में ज्यादा सफल नहीं हुए थे बट आज के मैच में हो सकता है इन्हें ज्यादा बढ़िया खेलने का मौका मिल जाए, खुलकर खेलने का मौका मिल जाए, लास्ट में ज्यादा सेटल नहीं हुए थे, ठीक है। तो नीलेश को आप ज्यादा हल्के में भी मत लीजिएगा। इनके बाद अगर इनका राइट का कवर देखें श्रेयस शिंदे, ये यहाँ से भाई काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पालकर के मुकाबला में श्रेयस शिंदे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे, ठीक है। ये थोड़े से रिस्की है भाई, पालकर को आप जीएल में ही ट्राई कीजिएगा। तो आज के जो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर है रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट की तरफ से उनमें आप वैद पाटिल को रख सकते हैं, सिफाड़ है, कश्यप है, श्रेयस शिंदे है, मतलब जो राइट के प्लेयर हैं, ठीक है भाई। यहाँ से ज्यादा रस आपको देखने को मिलेगा, ज्यादा फैंटेसी जो पॉइंट है वो आपको यहीं से मिलने वाले हैं। तो राइट साइड काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा यहाँ से रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट की टीम का, ठीक है। तो अभी बात करते हैं दोस्तों विनिंग टीम के बारे में, चलिए सीधा मिलते हैं एप्लीकेशन के ऊपर। तो अगर मेरी टीम का बात करें तो मैं यहाँ से डबल साइडेड खेला हूँ, लगभग डबल साइडेड खेला हूँ, ठीक है। दूल्हे के मैंने यहाँ से भाई चार प्ले ट्राई किए हैं और रत्नागिरी के मैं तीन प्ले ट्राई कर रहा हूँ। बहुत ज़्यादा आपको सेफ खेलना है आज का मैच। और डिफेंस में देखें तो आपको ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स यहीं से मिलेंगे। तो यहाँ से मैं तीन डिफेंडर लेने वाला हूँ, जिनमें आजाज तंबोली आ रहे हैं भाई, इंपॉर्टेंट है, इनका आपको जो सक्सेस टैकल है इजिली एक से लेके तीन के बीच का देखने को मिल जाएगा। कुंबर यहाँ से जे इंपॉर्टेंट बनेंगे आरएटी की तरफ से। और भाई मैं रोहित नंद कुंवर को आपको बोलूंगा कि इन्हें टीम में ही ट्राई मत कीजिएगा, आज बीसी भी आप खेल सकते हैं, एसएल के लिए बहुत ज़्यादा सेफ जाएंगे, ठीक है। तो ये तीनों यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ऑलराउंडर में आपको कम से कम आज दो ऑलराउंडर तो ट्राई करने पड़ेंगे अगर आप विनिंग अच्छी करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ से मेरे लिए भाई अमर सिंह कश्यप खेलेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे भी इनका जो डिफेंस है मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है, इंप्रेसिव प्लेयर है, ठीक है। रोहित संजय पाटिल अजय भी भाई ट्रम्पे के लिए जाएंगे। अगर दोनों आ रहे हैं स्टार्टिंग सेवन में तो दोनों में से किसी एक को भी ड्रॉप मत कीजिएगा। और रेडर का बात करें तो रेडर में भाई आपको कम से कम भाई जो रेड टच है आठ प्लस का सिंधे का इजीली देखने को मिल जाएगा और यहाँ से जे इंपॉर्टेंट बनेंगे, ठीक है। आपके लिए अक्षय पाटिल, अक्षय मुकंदा पाटिल जे यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप भाई यहाँ से आज अक्षय मुकंदा पाटिल को ड्रॉप करते हुए खेलेंगे तो आपका टीम बहुत ज़्यादा रिस्की बन जाएगा। भले आप सिंधे को किसी टीम के लिए ड्रॉप कर सकते हैं बट अक्षय को हर टीम में ट्राई कीजिएगा, ये यहाँ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वहीं अगर बात करें कैप्टनसी ऑप्शन के बारे में दोस्तों, अगर आप खेलने वाले हैं एसएल के लिए हेड टू हेड के लिए तो मुकंदा अक्षय पाटिल जे इंपॉर्टेंट बनेंगे, ठीक है। इनके बाद अगर आप खेलने वाले हैं ग्रैंड लीग के लिए तो वहां पर आप कैप ट्राई कर सकते हैं भाई कश्यप को और यहां से रोहित से, दोनों इंपॉर्टेंट है ग्रैंड लीग के लिए एज ए कैप्टन।
इनके बाद आप कुंबर को ट्राई कर सकते हैं भाई, तंबोली भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। ग्रैंडली के लिए एक बेस्ट ऑप्शन होगी। और अगर आप एसएल के लिए खेलेंगे तो यहाँ से अनंत को आप ट्राई कर सकते हैं एज एबीसी। तो ये होगा दोस्तों आज का हमारा फाइनली प्रेडिक्ट टीम। अगर लाइन में चेंजेस नहीं होते तो हंड्रेड परसेंट आप वॉर्न करेंगे मेरी टीम के साथ में। अगर कोई चेंजेस होगा तो उसका अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। जो टीम आपको देते हैं भाई हमेशा हमको लगाते हैं, हारेंगे साथ में, जीतेंगे भी साथ में।